हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल K.S. Drawing में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है पंप। पंप को कितने प्रकार में बांटा गया है और ये कितने प्रकार के होते हैं उनके बारे में आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो हम शुरू करते हैं यहाँ पे जो हमारे पंप होते हैं उनके बारे में जानकारी लेना। तो हमारा फर्स्ट जो पॉइंट स्टार्ट करना है, पहले हम पंप होता क्या है। तो पंप जो होता है, पंप वह युक्ति है जो किसी तरल की दाब ऊर्जा बढ़ाने के लिए प्रयोग की जाती है। पंप साधारणतः किसी द्रव को निम्न तल से उच्च तल तक उठाने का काम करते हैं। अतः पंप द्रव पर कुछ कार्य करते हैं। कार्य करने के लिए पंप को किसी बाह्य स्रोत से ऊर्जा दी जाती है, अर्थात पंप को विद्युत मोटर या किसी प्रथम चालक द्वारा चलाया जाता है। पंप टरबाइन का विलोम है, क्योंकि टरबाइन द्रव की दाब ऊर्जा का प्रयोग करके यांत्रिक ऊर्जा में को देती है, जबकि पंप यांत्रिक ऊर्जा प्रयोग करके इसकी दाब ऊर्जा बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे एक सिंपल डेफिनेशन देख लेते हैं। पंप वह द्रव्य युक्ति है जो विभिन्न प्रकार के द्रवों को खींचने, उठाने, प्रदाय करने या गतिमान करने के लिए प्रयोग की जाती है। ठीक है, तो हम आगे इसकी थोड़ी संरचना वगैरह देख लेते हैं। तो पंप की क्रिया क्या है? पंप को तीन भागों में बांटा है। फर्स्ट है आपका चूसन, सक्शन जिसे बोलते हैं, बी है द्रव पर किया गया क्रिया करने वाला भाग, और सी आपका प्रदाय। साधारणतः पंप को गहराई से द्रव को खींचने के लिए प्रयोग करते हैं। इस स्थिति में पंप को निम्न द्रव तल से ऊपर स्थापित किया जाता है। चूसण भाग द्वारा दाब अंतर के कारण द्रव चूषित होकर ऊपर उठता है और पंप के प्रवेश पर पहुंचता है। द्रव के निम्न तल ए पर साधारणतः वायुमंडल दाब होता है, जबकि पंप क्रिया के अंतर्गत प्रवेश बी पर चूषण दाब वायुमंडलीय दाब से कम होता है, स्थापित किया जाता है। इस प्रकार ए बी में दाब अंतर के कारण द्रव चूषित होकर प्रवेश बी पर पहुंचता है। द्रव पर क्रिया करने वाला भाग बी पर पहुंचने द्रव की दाब ऊर्जा बढ़ाता है और अंत में वह उच्च दाब वाला द्रव प्रदाय से हो, होकर बाहर निकल जाता है। तो आप इसका डायग्राम देख सकते हैं। यहाँ ऊपर आपका प्रदाय यानी डिलीवरी वाल्व है, यहाँ नीचे आपका वायुमंडलीय दाब ये देख सकते हैं। यहाँ से पानी को उठाकर ऊपर तक भेजा जाता है। यहाँ पे आपका ये मोटर है और ये भाग जो है वो द्रव पर क्रिया करने वाला भाग है। तो आप इसे एक बार अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो मैं नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं हम। नेक्स्ट पॉइंट जो हमारे आते हैं वो है क्लासिफिकेशन ऑफ पंप। तो पंप को दो भागों में बांटा है, धनात्मक विस्थापन पंप और गतिज दाब पंप। पुनः इनको दो दो भागों में बांटा हुआ है, जैसे कि प्रत्यागामी पंप, घूर्णन पंप और अपकेंद्रीय पंप और निरोधक पंप। इसमें आपके प्रत्यागामी पंप यानी reciprocative pump and centrifugal pump ये महत्वपूर्ण है और ज़्यादातर हर उसमें पूछे जाते हैं। तो आप इनको सही से एक बार तैयारी सही से कर लीजिएगा।
यहाँ पे हमारा फर्स्ट आता है प्रत्यागामी, इसे हम पश्चात पंप या रेसिप्रोकेटिव पंप कहते हैं। इसका जो सिद्धांत है वो कैसा है वो देख लेते हैं। प्रत्यागामी पंप में मुख्यतः एक सिलेंडर होता है जिसमें एक द्रवरोधी पिस्टन या प्लंजर आगे पीछे गति करता है। पिस्टन को आगे पीछे गति कराने के लिए इसको आवश्यक अनुसार पिस्टन दंड, संयोजक दंड तथा क्रैंक द्वारा किसी प्रथम चालक या द्वितीय चालक से संबंधित कर दिया जाता है। प्रत्यागामी पंप साधारणतः कम गति पर कार्य करते हैं, इसलिए इन्हें प्राय विद्युत मोटर से चलाया जाता है। ये इसका डायग्राम है, इसे आप देख लीजिएगा। आदि की सहायता से युग्मित किया जाता है। सिलेंडर में एक चूसन पाइप और प्रदाय पाइप लगे होते हैं। ये दोनों बाल एक तरफा होते हैं, अतः इन्हें से पाइपों में केवल एक ओर ही द्रव प्रवाहित होता है। तो आप देख सकते हैं ये आपका सिलेंडर है, बीच वाला भाग, इसमें पिस्टन दंड होता है, क्रैक होता है एंड संयोजक दंड होता है। ऊपर आपका डिलीवरी पाइप होता है, प्रदाय पाइप होता है। यहाँ पे प्रदाय बाल्ब लगे होते हैं, यहाँ पिस्टन स्टॉक होता है ये वाला, और फिर आपका चूसन बाल्ब है, ये देख सकते हैं। यहाँ पे चूसन पाइप है जो पानी को अपनी तरफ लेता है, तभी ये ये वाला बाल्ब खुल जाता है। और उसके बाद जब ये सिलेंडर आगे तरफ पिस्टन करता है तो ये पानी ऊपर की साइड चालू हो जाता है। तो आप अपने हिसाब से एक बार नोट कर लीजिएगा एंड और आप समझ लीजिएगा। नेक्स्ट है, पिस्टन के एक ओर जाने से सिलेंडर में निर्वात दाब उत्पन्न हो जाता है, जिससे चूसन वाल्व खुल जाता है और चूसन पाइप में द्रव ऊपर चढ़कर सिलेंडर में आ जाता है। चूसन के समय सिलेंडर में दाब 2.5 मीटर जल से कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे कम पर जल का बाष्पीकरण प्रारंभ हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, जब पिस्टन दूसरी ओर चलता है तो ये सिलेंडर में चूसन द्रव को दबाता है, जिससे चूसन वाल्व बंद हो जाता है तथा प्रदाय वाल्व खुल जाता है। जैसे जैसे पिस्टन द्रव को दबाता है, द्रव प्रदाय पाइप में प्रभावित होता जाता है। ठीक है, वही वाली बात है, जब पिस्टन पीछे की साइड बैक होता है तो पानी उसके अंदर आ जाता है, और जब आगे की तरफ मूव करता है तो जो नीचे वाला वाल्व बंद हो जाता है, ऊपर वाला खुल जाता है, जिससे बाहर की तरफ आपका जो पानी होता है वो निकल जाता है। तो आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका प्रत्यागामी पंप की रचना कहाँ कैसे करते हैं। इसके तीन पॉइंट होते हैं। नंबर फर्स्ट है आपका सिलेंडर। यह सामान्यतः धरवा लोहे का बना होता है और आवश्यकता अनुसार उपयुक्त प्रकार के आधार से जुड़ा रहता है। सिलेंडर के अंदर पिस्टन या मजक अच्छी प्रकार द्रव रोधी बनाकर फिट किया जाता है। सिलेंडर में ही पिस्टन आगे पीछे गति करता है। सामान्यतः सिलेंडर पर ही प्रवेश तथा निकास वाल्व लगे रहते हैं। बकेट प्रकार के पंपों में निकास वाल्व पिस्टन पर लगा होता है। इन वाल्वों पर ही चूसन तथा प्रदाय पाइप लगे होते हैं। सिलेंडर में पिस्टन या प्लंजर के एक ओर से दूसरी ओर द्रव प्रवाह को रोकने के लिए पिस्टन, प्लंजर या सिलेंडर पर पैकिंग लगाई जाती है। सिलेंडर से बाहर पिस्टन दंड से होकर द्रव के क्षरण को रोकने के लिए भी ग्लैंड आदि का प्रयोग किया जाता है। पिस्टन पंप के सिलेंडर के अंदर पीतल या कांसे का अस्तर लगा रहता है। सेकंड पॉइंट आपका पिस्टन क्या होता है? सामान्यतः पिस्टन द्रव लोहे के, के बने होते हैं। पिस्टन सिलेंडर के अंदर पश्चात करता है। द्रव के क्षरण को रोकने के लिए पिस्टन पर रेशेदार पैकिंग के छल्ले भी चढ़े रहते हैं। एक और पिस्टन ढिबरी की सहायता से पिस्टन दंड से जुड़ा रहता है, जो सिलेंडर से बाहर निकलकर पिस्टन को पश्चात गति के लिए किसी युक्ति से जुड़ी रहती है। यह युक्ति क्रॉस हेड संयोजक दंड तथा क्रैंक के बनती है। सीधे संयोजित पंपों से पिस्टन दंड सीधे ही भाप इंजन के पिस्टन दंड से जुड़े होती हैं, जिससे यह सीधी पश्चात गति प्राप्त करती हैं। सी पॉइंट आपका वाल्व। लगभग सभी प्रकार के प्रत्यागामी पंपों पर चकती वाल्व बहुत प्रचलित है। यह वाल्व रबड़ की एक चकती है, जिससे केंद्र पर एक छेद होता है। छेद की सहायता से ही यह बोल्ट द्वारा निर्देशित होकर अपनी सीट से उठता तथा स्प्रिंग दाब द्वारा वापस अपनी सीट पर आता है। गर्म द्रवों के लिए धातु के बने वाल्व प्रयोग किए जाते हैं। रबर वाल्वों को मजबूत बनाने के लिए ये धातु की टोपी से टोपी में लगाकर प्रयोग किए जाते हैं। गाढ़े तरलों के लिए बाल वॉल के आकार के खोखले तथा कांसे के बने बाल प्रयोग करते हैं। कभी कभी इन बालों को लोहे या शीशे पर रबड़ चढ़ाकर भी बनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका प्रत्यागामी पंप को चालू कैसे करते हैं? तो प्रत्यागामी पंप को चालू करने के लिए सर्वप्रथम उसके स्नेहन प्रबंध का भलीभांति निरीक्षण करना चाहिए तथा यथा स्थानों पर तेल और ग्रीस भरना चाहिए। इसके पश्चात चूसन पाइप तथा सिलेंडर में स्थित हवा को निकालना चाहिए। हवा को सिलेंडर तथा चूसन पाइप में पानी भरकर निकाल दिया जाता है। यह क्रिया पिनहाना कहलाती है। आप पहले पंप को तो धीमी गति से चलाएँ, फिर धीरे धीरे गति बढ़ाते जाइए और कुछ समय पश्चात पूरी गति पर चला दीजिए। प्रत्यागामी पंप की दक्षता क्या है, कैपेसिटी कितनी है? प्रति इकाई समय में पंप द्वारा प्रदत्त द्रव का आयतन उसकी क्षमता कहलाती है। इसकी इकाई सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति सेकंड, मीटर क्यूब प्रति सेकंड तथा लीटर प्रति सेकंड आदि प्रयोग की जाती है। प्रत्यागामी पंप द्वारा प्रदत्त आयतन या उसकी क्षमता दाब पर निर्भर नहीं करती, वरन उसकी गति बदलने से परिवर्तित होती है। प्रत्यागामी पंप के उपयोग कहाँ हम करते हैं? कम क्षमता तथा उच्च शीर्षों या दाब के लिए प्रत्यागामी पंपों का प्रयोग किया जाता है। प्रत्यागामी पंप को वायु दाब निकायों, छोटे बॉयलरों में पानी भेजने तथा हल्के तेलों के लिए प्रयोग करते हैं। तेल छिद्रण क्रियाओं में भी इसका प्रयोग किया जाता है। घरों आदि में इसका उपयोग हस्त पंप तथा तेल के पंप के रूप में होता है।
नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है सेंट्रीफ्यूगल पंप या अपकेंद्रीय पंप क्या होते हैं। तो अपकेंद्रीय पंप गतिज दाब पंप होते हैं तथा अपनी क्रिया के लिए अपकेंद्रीय बल पर निर्भर करते हैं। लगातार प्रदाय तथा कम अनुरक्षण के कारण आजकल इनका अत्यधिक प्रयोग होता है। आपने देखा होगा छोटे छोटे जो पंप होते हैं उनका प्रयोग आजकल बहुत ज़्यादा होने लगा है पानी को आसानी से ऊपर नीचे उठाने के लिए। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा इसका सिद्धांत है, वो देख लेते हैं। किसी बेलनाकार बर्तन में पानी भरकर उसे केंद्रीय ऊर्ध्व अक्ष ए ए पर घुमाया जाए तो द्रव का स्वतंत्र तल जो पहले क्षैतिज था अब वक्र हो जाता है। घूमने के कारण द्रव पर अपकेंद्रीय बल लगता है जो उसे बर्तन की परिधि की ओर फेंकता है। क्योंकि द्रव बर्तन को पार करके बाहर नहीं जा सकता, अतः यह बर्तन की परिधि की ओर ऊपर उठ जाता है और केंद्र पर द्रव का तल नीचा हो जाता है। जब अपकेंद्रीय बल के कारण द्रव परिधि की ओर जाता है तो केंद्र पर या उसके के निकट आंशिक निर्वात उपजता है तथा वायुमंडल दाब के कारण द्रव तल नीचा हो जाता है, परंतु परिधि की ओर द्रव ऊँचा उठ जाता है। द्रव की इस उड़ा, उड़ान उठान के एच के कारण उसमें दाब शीर्ष स्थापित हो जाता है। यह दाब शीर्ष द्रव के उस स्थान पर गतिज शीर्ष के बराबर होता है। अब यदि बर्तन को घुमाते रहें और उसके केंद्र को द्रव कुंड से संबंधित कर दिया जाए तो लगातार ही आंशिक निर्वात के कारण द्रव केंद्र पर खिंचता रहेगा तथा लगातार ही द्रव बर्तन की परिधि पर एच शीर्ष के साथ प्राप्त होता रहेगा। बर्तन के व्यास पर दाब आरेख ऊपर दिखाया गया है। अपकेंद्रीय पंप की क्रिया का यही सिद्धांत है जो कि एक प्रतिवर्ती या रिवर्स प्रतिक्रिया टरबाइन के समान है। ये आपका डायग्राम है। जैसे हम कोई ऐसी कोई पात में जब पानी भरते हैं और उसे तेज़ी से घुमाते हैं तो उसका जो बीच वाला भाग होता है उसमें निर्वात हो जाता है, पानी तले के ऊपर बढ़ने लगता है। वही चीज़ है इसमें, तो आप देख लीजिएगा। अपकेंद्रीय पंप की रचना क्या है? अपकेंद्रीय पंप की सरल रचना में उसके प्रमुख अंग निम्नलिखित हो सकते हैं। जैसे फर्स्ट है आपका अंतर्नोदक या इम्पेलर, सेकंड है आपका आवरण या केसिंग, थर्ड है आपका चूसन पाइप, प्रदाय पाइप, बाल तथा पैकिंग आदि। ये इसके प्रमुख अंग हैं। तो आप देख सकते हैं इसका एक और डायग्राम। क्रिया की बात करूँ तो पंप में अंतर्नोदक के केंद्र पर द्रव प्रवेश करता है और इस प्रवेश को नेत्र कहते हैं, इसलिए इसी स्थान पर चूसन पाइप लगा रहता है। शंखावर्त आवरण के निकास पर प्रदाय पाइप लगा होता है और यदि यहीं से द्रव बाहर निकलता है, चलाने से पहले इस पंप में से हवा को बाहर निकालना आवश्यक है, इसलिए पंप में पिनहान की जाती है। अतः पंप के चूसन पाइप तथा आवरण आदि में द्रव भरा जाता है। इस प्रकार यह पंप एक प्रतिवर्ती या रिवर्स प्रतिक्रिया टरबाइन की भांति द्रव से भरकर क्रिया करता है। तो आप ये डायग्राम देख सकते हैं, यहाँ पे आपका डिलीवरी पाइप है, ये आपका इम्पेलर है, ये आपका आई है, चूसन पाइप है आपका, सेक्शन पाइप ये नीचे वाला है, और ये जो थोड़ा घुमा हुआ सा हुआ है ये शंखावर्त आवरण है, वॉल्यूट केसिंग है।
तो आप एक बार पढ़ेंगे तो आपको सही से समझ में आ जाएगा। हम आगे चलते हैं तो इसका पूरा एक डायग्राम दिखाऊं मैं आपको तो ये ऐसा दिखेगा। यहाँ पे आपकी ये मोटर है, ये जो बीच वाला भाग है ये आपका अपकेंद्रीय पंप है। तो आप इसे एक बार देख लीजिएगा। मैं नेक्स्ट नीचे से स्टार्ट कर रहा हूँ। विद्युत मोटर या किसी प्रथम चालक की सहायता से अंतर्नोदक को घुमाया जाता है। अपकेंद्रीय बल से अंतर्नोदक के केंद्र का पानी उसकी परिधि की ओर जाता है, जिससे केंद्र पर आंशिक निर्वात उत्पन्न हो जाता है। फलस्वरूप चूसन पाइप का द्रव अंतर्नोदक के केंद्र या नेत्र की ओर प्रभावित प्रवाहित होने लगता है। जब द्रव अंतर्नोदक की परिधि से आवरण में आता है तो उससे पर्याप्त गतिज, ये थोड़ा आगे साइड है तो मैं आगे चलते हैं तब तक आप एक बार इसे डायग्राम को आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। वही चीज़ है प्रदाय पाइप, चूसन पाइप, सेक्शन वगैरह, तो आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट जो आपका आता है वो गति ऊर्जा तथा कुछ दाब ऊर्जा भी होती है। जैसे जैसे ये द्रव आवरण में आगे की ओर प्रवाहित होता है, आवरण के बढ़ते हुए कांट के क्षेत्रफल के कारण द्रव की गति ऊर्जा दाब ऊर्जा में बदलती जाती है। इस प्रकार आवरण के निकास तक पहुँचने पर द्रव काफ़ी दाब ऊर्जा ग्रहण कर लेता है, जिससे वह प्रदाय पाइप में ऊपर चढ़ता है या दाब से प्रभावित होता है। पंप के चूसन पाइप के निचले सिरे पर चलनी तथा तल वाल्व भी लगा होता है। चलनी के कारण पानी में मिली हुई गंदगी जैसे पत्तियां, कीचड़ आदि चूसन पाइप में प्रवेश नहीं कर पाते। यदि इस प्रकार की गंदगी पंप में चली जाए तो अंतर्नोदक को हानि पहुंचती है तथा उसके कार्य में बाधा पड़ती है। तल वाल्व एक तरफा वाल्व होता है जो चूसन पाइप में खुलता है। इस प्रकार एक बार पंप को चलाने के पश्चात यदि उसे रोक दिया जाए तो चूसन पाइप में द्रव भरा रहेगा, अतः दोबारा चलाने के लिए उसमें द्रव भरने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये आपका यहीं तक था, आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट आपका इसी का है, सॉरी, पंप के विभिन्न फिटिंग तथा अंग क्या गया है। तो फर्स्ट है आपका विद्युत मोटर। इसे पंप अंतर्नोदक को घुमाने तथा शक्ति देने के लिए प्रयोग में किया जाता है। मोटर के स्थान पर अन्य प्रथम चालक जैसे भाप या तेल इंजन आदि प्रयोग कर सकते हैं। सेकंड है आपका कपलिंग। इसके द्वारा मोटर तथा अंतर्नोदक की शाफ्टों को संयोजित किया जाता है। थर्ड है आपका अंतर्नोदक या इम्पेलर। यह पंप का घूमने वाला अंग है जो द्रव को घुमाने का काम करता है। अंतर्नोदक स्थिर आवरण में घूमता है। फोर है आपका आवरण या केसिंग। इसके अंदर अंतर्नोदक घूमता है और आवरण के विशेष प्रवाह मार्ग के कारण ही द्रव की गति ऊर्जा दाब ऊर्जा में बदलती है। फिफ्थ नंबर है चूसन पाइप, सक्शन पाइप जिसे हम बोलते हैं। इसका एक सिरा अंतर्नोदक के नेत्र पर आवरण के साथ जुड़ा रहता है तथा दूसरा सिरा निम्न द्रव तल के नीचे डूबा रहता है। क्रिया के अंतर्गत इस पाइप के द्वारा ही निम्न तल का द्रव अंतर्नोदक के नेत्र पर पहुंचता है।
सिक्स पॉइंट है आपका तली वाल्व यानी फुटबॉल। यह वाल्व चूसन पाइप के द्रव के अंदर डूबे हुए सिरे पर लगा रहता है तथा पाइप में आए द्रव को वापस नीचे नहीं आने देता है। नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है सेवन, ये होती है चलनी। यह भी चूसन पाइप के द्रव के अंदर डूबे सिरे पर लगी रहती है और पाइप के अंदर कीचड़ तथा घास आदि अशुद्धियों को प्रवेश नहीं होने देती है। एट नंबर है प्रदाय वाल्व यानी डिलीवरी पाइप। यह पंप के प्रदाय तथा द्रव उपयोग के स्थान को जोड़ता है। नाइन नंबर है प्रदाय वाल्व। यह प्रदाय पाइप तथा पंप के प्रदाय के बीच लगा रहता है। इसके द्वारा द्रव की निर्गत तथा शीर्ष का नियंत्रण किया जा सकता है। टेन नंबर है फनेल। यह आवरण के सबसे ऊपरी स्थान पर लगी रहती है। पंप की प्राइमिंग के लिए इसमें से होकर द्रव पंप में डाला जाता है। ग्यारह नंबर है आपका दाब गेज। चूसन पाइप पर पंप में प्रवेश के निकट तथा प्रदाय पाइप में प्रदाय वाल्व के पश्चात एक एक दाब गेज लगाई जाती है। इससे द्रव के प्रवेश तथा निकास का दाब ज्ञात होता है। नेक्स्ट पॉइंट है ट्वेल्व नंबर आधार बेस। सुबह शुभारंभ बनाने के लिए पंप तथा मोटर को एक ही आधार पर स्थापित कर दिया जाता है। फिर उपयोगिता के स्थान पर इस आधार को उपयुक्त स्थिति में स्थापित किया जाता है। थर्टीन नंबर है पैकिंग ग्लैंड तथा भरण बॉक्स। पूर्ण पंप संयोजन में विभिन्न जोड़ स्थानों पर इनके प्रयोग से द्रव का क्षरण रोका जा सकता है। और अब यहाँ पे हम इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है वो देख लेते हैं। अधिक क्षमता, लगातार प्रदाय, कम रखरखाव, सरल चालन, अपेक्षातः छोटा साइज तथा उच्च गति पर चलाने चलाए जा सकने के कारण इन पंपों का आजकल लगभग सभी क्षेत्रों में अत्यधिक प्रयोग हो रहा है। द्रव चालित मशीनों, बॉयलरों में पानी भरने, वायुयानों के ईंधन तंत्रों, गैस टरबाइनों में तथा रॉकेट मोटरों में ईंधन भेजने, खानों में पानी के लिए, आग बुझाने के लिए, नगरों के जल संभरण, सिंचाई कार्यों, सीवर कार्यों तथा अन्य औद्योगिक क्रियाओं में जल या द्रव के स्थानांतरण आदि के लिए इन पंपों का प्रमुख रूप से प्रयोग किया जाता है। आप इसे देख लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है नोदक या प्रोपेलर पंप जिसे हम बोलते हैं। ये क्या होता है? नोदक या प्रोपेलर पंप को अक्षीय प्रवाह पंप भी कहते हैं। इसके अंतर्नोदक पर प्रोपेलर जैसे कई फलक होते हैं। इसमें द्रव अपनी दिशा में परिवर्तित किए शाफ्ट की अक्ष के समांतर बहता है। अंतर्नोदक के घूमने से इसके फलकों के द्वारा गजित गतिज उत्थान उत्पन्न होती है जो द्रव को ऊपर उठाती है। इसे कपलान पंप भी कहते हैं क्योंकि नोदक पंप कपलान टरबाइन का विलोम है। बड़े नोदक पंपों के फलक संवेदनशील होते हैं। इस प्रकार फलकों को आवश्यकता अनुसार संयोजित करके इनका विसर्जन स्थिर गति पर बदला जा सकता है। इससे पंप की दक्षता में भी कमी नहीं होती।
ये पंप कम शीर्ष 20 मीटर तक पर अधिक विसर्जन की क्षमता वाले उपलब्ध होते हैं। नोधक पंप डिजाइन में सरल, रचना में सहज, भार में हल्के तथा 90 परसेंट तक दक्षता वाले होते हैं। इनका चूषण शीर्ष कम होता है तथा यह गंदे पानी के लिए भी उपयुक्त है। ये पंप सिंचाई कार्यों, निकासी कार्यों तथा सीवेज कार्यों में अधिक प्रयोग किए जाते हैं। तो आप इसका डायग्राम देख लीजिएगा, इसका डायग्राम ऐसा ही है। नेक्स्ट अपना आता है स्वतः पिनहनित पंप। सेल्फ प्राइमेट पंप क्या होते हैं? ये वे पंप होते हैं जो स्वतः ही पिनहनित रहते हैं। यह स्वतः पिनहनित प्रत्यागामी बकेट पंप के मुख्य अंग नीचे दर्शाए गए हैं। इन पंप में एक सिलेंडर होता है जिसका निचला भाग एक बाह्य कक्ष में खुला रहता है। यह कक्ष चूषण पाइप से ऊपरी भाग में संबंधित होता है। इस प्रबंध में बाह्य कक्ष में सदैव पानी भरा रहता है। जब पिस्टन नीचे आता है तो बकेट वाल्व खुला रहता है और पिस्टन के ऊपरी भाग में पानी आ जाता है। इस समय बाह्य कक्ष के जल तल में कोई अंतर नहीं आता है। जब पिस्टन ऊपर उठता है तो सिलेंडर में बाह्य कक्ष का पानी प्रवेश करता है, जिससे इस कक्ष का जल तल नीचे आता है और आंशिक निर्वात के कारण चूषण पाइप में पानी चूषित होकर इस कक्ष में प्रवेश करता है। इसी समय प्रदाय पंप में पिस्टन के ऊपर का पानी आता है। इस प्रकार के प्रबंध वाले पाइप को साइफन पंप भी कहते हैं। कुछ पंपों में निर्वात उत्पन्न करने वाली युक्तियाँ जैसे निर्वात पंप, निष्कासन आदि लगाए जाते हैं। कुछ पंपों में अनेक प्रदाय तथा चूषण पाइपों को आवरण के ऊपर तल में से ऊपर संबंधित करते हैं का प्रबंध होता है। इस प्रकार पंप को रोकने पर कुछ पानी सदैव पंप में शेष रह जाता है, जो दोबारा पंप चलाने में सहायता होता है। तो इसका डायग्राम देख सकते हैं, यहाँ पे दो बाल्ब हैं, इसमें ऊपर ये आपका पूरा सिलेंडर है, बकेट बाल है यहाँ पे है, पिस्टन है ये, फिर बाह्य कक्ष है। तो आप इसे देख लीजिएगा। नेक्स्ट आपका आता है पंप में ऊर्जा बचत के उपाय क्या क्या हैं। फर्स्ट है आपका उपयोग के लिए सही पंप का चयन करें। सेकंड है सही साइज के पंप का उपयोग करें। थर्ड है सही ट्रिम का उपयोग करें ताकि कंट्रोल वाल्व पर होने वाले हाथ से बचा जा सके। फोर है आपका दाब ह्रास कम होना चाहिए। फिफ्थ है आपका सही साइज का कंट्रोल वाल्व होना चाहिए। सिक्स नंबर है चर गति चालन का उपयोग करना चाहिए ताकि कम ऊर्जा खर्च हो। सेवन पॉइंट है पंप का रख रखाव सही होना चाहिए। एट नंबर अधिक दक्षता वाले पंप का उपयोग करना चाहिए ताकि कम ऊर्जा खर्च हो। नाइन नंबर है अनेक पंपों का उपयोग करें, ऊर्जा बचेगी। टेन नंबर है अनावश्यक उपयोग ना करें। तो इस ये आपकी ऊर्जा को कैसे बचाया जा सकता है उसके ऊपर था। आई होप ये आपको सब समझ में आया होगा, तो आप देख लीजिएगा एक बार। इसी के साथ एक बार फिर हैव अ नाइस डे. आप सभी का दिन एकदम बढ़िया, एकदम बिंदास वाला रहे और हमेशा खुश रहें।